न्यू लाइट की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। पिछले दो लेक्चर में हम लोगों ने ये देखा कि किस तरह से प्राचीन भारत के इतिहास को हम लोगों को पढ़ना है। तो पिछले लेक्चर में एक ओवरऑल व्यू दिया था। सेकंड लेक्चर में मैंने पाषाण युग, ताम्र पाषाण युग इसके बारे में समझाया था। महापाषाण काल के बारे में भी जिक्र किया था। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है, इसकी खोज किस तरह से हुई, इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। जब अंग्रेजों ने रिसर्च किया, अंग्रेजों ने भारत के इतिहास के बारे में समझने का प्रयास किया, तो जैसे ही सिंधु घाटी सभ्यता की खोज हुई तो अंग्रेज भी इससे इस एक तरह से आश्चर्यचकित हुए, क्योंकि अंग्रेज ये समझते थे कि भारत का जो इतिहास शुरू होता है वो सिंधु घाटी सभ्यता से शुरू होगा। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज से पहले अंग्रेज ये समझते थे कि भारत का इतिहास वैदिक युग से शुरू होता है। जैसा कि अभी धीरे-धीरे जब हम पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि भारत के इतिहास को अंग्रेज बहुत ही तुच्छ समझते थे। वो कहते थे कि जो भी भारतीय इतिहास है ये केवल धर्म, धर्म पर डिपेंड करता है। इसलिए भारत का जो इतिहास है वो सिकंदर के आक्रमण के समय से ही शुरू होता है, इससे पहले तो कोई इतिहास ही नहीं है। एक अंग्रेज ने कहा था कि भारत का जो जितना इतिहास है, इंग्लैंड में जो लाइब्रेरी है उसकी जो एक किताब है उसके बराबर होगा भारत का इतिहास। तो इस तरह से हीन भावना से देखते थे। 1921 में एक क्रांतिकारी घटना हुई।
सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी एवं राखल दास बनर्जी ने हड़प्पा व मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई। तो 1921 में सर जॉन मार्शल के तत्वाधान में। दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी। अब मैक्सिमम एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की या हड़प्पा स्थल की, तो दयाराम साहनी। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? राखल दास बनर्जी। अच्छा, दयाराम साहनी ने कब की? 1921, अगले साल राखल दास बनर्जी ने। तो इन्होंने खोज किस तरह से की? जब आधुनिक भारत पढ़ेंगे तो बंगाल का विभाजन करवाया था लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन बहुत ही एक तरह से युग विभाजनकारी वायसराय। तो इसने प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम पारित करवाया और इसका हेड बनाया जॉन मार्शल। अच्छा, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज के बारे में ऐसा कहा जाता है कि 1826 में चार्ल्स मैसन ने एक टीले की ओर इशारा किया था। 1861 में कैनिंग ने भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना करवाई थी। तो एक फैक्ट तो यही हो गया लॉर्ड कर्जन वाला कि इसके समय प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम बना, जॉन मार्शल जॉन मार्शल को हेड बनाया गया। 1826 में चार्ल्स मैसन ने एक टीले की ओर इशारा किया था, लेकिन किसी ने इतना ध्यान नहीं दिया। 1861 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कैनिंग के समय हुई। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज के बारे में ऐसा कहा जाता है कि जब लाहौर से लाहौर के पास रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी तो वहाँ ईंटें मिली। बाद में पता चला ये तो भाई सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता इसको आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी कहते हैं, क्योंकि हमने पहले बताया था पहले पिछले लेक्चर में कि आद्य ऐतिहासिक काल उसको कहेंगे जहाँ पर मनुष्य पढ़ना लिखना तो जानता था, लेकिन उसने जिस तरह से लिखा उसकी लिपि को हम नहीं पढ़ सकते, इतिहासकार नहीं पढ़ सकते। एक कांस्ययुगीन सभ्यता भी है, नगरीय सभ्यता भी थी। इस सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहना सही होगा। अच्छा, एक आपके लिए होमवर्क भी है, वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए क्यों। अगर हम सिंधु घाटी सभ्यता कहेंगे तो अभी हमें देखेंगे कि जो इसके जो भी स्थल मिले हैं, गुजरात में भी मिले हैं, दाइमाबाद महाराष्ट्र में भी मिले हैं, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश का जो मेरठ वाला रीजन है वहाँ भी मिले हैं, तो वहाँ तो सिंधु घाटी सभ्यता नहीं है। इसीलिए हड़प्पा सभ्यता कहना इसलिए सही होगा क्योंकि प्रथम खुदाई कहाँ हुई? हड़प्पा सभ्यता में। इसीलिए इसको हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहना उचित प्रतीत होगा। चलिए आगे। तो इसे हड़प्पा संस्कृति इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका पता सबसे पहले वर्तमान पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मॉन्टगोमरी जिले के हड़प्पा, हड़प्पा कहाँ पर है? रावी नदी। एक फैक्ट्स ये भी आ गया यहाँ से, हड़प्पा सभ्यता रावी नदी के पास है नामक स्थान से चला था। जब रावी नदी को देखेंगे तो हड़प्पा सभ्यता इस ओर पड़ेगा, तो इसके मैप की दृष्टि में देखेंगे तो ये बाईं ओर। इसके बाद इस सभ्यता के अवशेष सिंधु प्रांत के लरकाना जिले में मोहनजोदड़ो, ये सिंधु नदी के किनारे था, प्राप्त हुए हैं। सिंधु सभ्यता के दो महत्वपूर्ण नगर हड़प्पा व मोहनजोदड़ो को पिगट महोदय ने एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा।
हड़प्पा सभ्यता में हड़प्प, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो ही दो प्रमुख स्थल थे, इसलिए पिगट ने कह दिया कि ये विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी हो सकती हैं। खुदाई में जिस तरह से साक्ष्य मिले हैं उसके बेसिस पर कहानी बनाई गई है, मतलब कड़ी से कड़ी जोड़ी गई। यह समूचा क्षेत्र एक त्रिभुजाकार में फैला हुआ है। इस सभ्यता का भौगोलिक क्षेत्र मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यता से अधिक है। जब इसको भारत के मानचित्र में देखेंगे तो ये उत्तर में जम्मू कश्मीर में है मांडा, एम हो गया। पश्चिम में देखेंगे तो सुतकांगेडोर जो कि पाकिस्तान में है, एस हो गया। दक्षिण डायरेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पे दाइमाबाद, और इसी तरह से पूरब की ओर होगा आलमगीर। तो लगभग इस तरह का, थोड़ा सा इस तरह का एक त्रिभुजाकार क्षेत्र बन रहा है। तो हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र त्रिभुजाकार, तो इसको त्रिभुजाकार मान लेते हैं। यहाँ आलमगीरपुर हो गया, यहाँ पर मांडा हो गया, यहाँ पर दाइमाबाद और यहाँ पे सुतका। तो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता का पश्चिमी छोर, तो सुतकांगेडोर। अच्छा, इस सुतकांगेडोर किस नदी के किनारे है? दास्क, डी, इसकी नदी हो गई डी। पूरब में आलमगीरपुर या यहाँ पर हो गई हिंडन नदी, और उत्तर में मांडा ये चिनाव नदी, और लास्ट में दक्षिण दाइमाबाद ये प्रवरा। तो इस तरह से ये एग्जाम में इसका जो पश्चिमी, पूर्वी, उत्तरी, दक्षिणी ये सीमाएँ पूछी जाती हैं, और साथ में कौन किस नदी के किनारे स्थित है। तो ये दक्षिण दाइमाबाद प्रवरा नदी के किनारे है, कहाँ पर है? महाराष्ट्र।
उत्तर में मांडा, एक कश्मीर में है, किस नदी के किनारे? चिनाब। पूरब में आलमगीरपुर, हिंडन नदी के किनारे कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश। और पश्चिम में सुतकांगेडोर, दास्क नदी के किनारे। और चलिए सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता है। एक स्थल है हड़प्पा सभ्यता, तो ये रावी नदी के किनारे तट पर बना है। यहाँ से अन्नागार, बस ये महत्वपूर्ण है, तो यहाँ से अन्नागार और श्रमिक आवास के भी साक्ष्य मिले हैं। अन्नागार यानी कई लोग मिलके धन, जो खाद्यान्न, खाद्यान्न पैदा होता था उसको इकट्ठा करते थे, एक तरह से आज के जो मंडी होते हैं उस तरह से। मोहन जोदड़ो, मोहन जोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। सबसे बड़ा नगर, अगर ये पूछा जाए कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था, तो मोहनजोदड़ो। यहाँ से कांसे की नर्तकी मिली है और जिस तरह से नर्तकी मिली है इससे ये सिद्ध होता है कि ये धातु विज्ञान के बारे में भी जानते थे। यहाँ स्नानागार भी मिला है, अन्नागार भी मिला है और दुर्ग पुरोहित राजा के इस तरह के साक्ष्य भी मिले हैं। विशाल स्नानागार मिला है यहाँ से। इससे ये अनुमान लगाया जाता है कि धार्मिक अनुष्ठान के समय सभी लोग एक साथ नहाते थे। हड़प्पा से भी अन्नागार मिला है, मोहनजोदड़ो से भी अन्नागार मिला है। अच्छा, अब देखिए हड़प्पा सभ्यता में पक्की ईंटें मिली हैं। अभी स्टार्टिंग में बताया है कि हड़प्पा सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, तो नगरीय सभ्यता में आज भी देखा होगा कि ईंटें कैसी मिली, मिलेंगी, पक्की। अब एग्जाम में जो आता है वो अपवाद आता है, तो अपवाद इसका क्या है? कालीबंगा। कालीबंगा से कैसी ईंटें मिली हैं? कच्ची। पहला क्वेश्चन हो गया, बहुत ही महत्वपूर्ण।
ठीक, पक्की ईंटें, अपवाद इसका कालीबंगा। अच्छा, मैक्सिमम जगह, मैक्सिमम क्या हर जगह आयताकार ईंटें मिली हैं और जिनका रेशियो है four ratio four ratio two ratio one, इस तरह से मिली हैं। एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है अपवाद से, तो इसका अपवाद है चन्हूदड़ो। हर जगह से ईंटें मिली हैं वक्राकार, चन्हूदड़ो से मिली हैं वक्राकार, यानी हर जगह से जो ईंटें मिली हैं वो आयताकार मिली हैं और चन्हू, चन्हूदड़ो से वक्राकार। चलिए, चन्हूदड़ो जो जगह है, अभी बता दिया हड़प्पा की खोज किसने की, हड़प्पा स्थल की खोज मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, तो इसी तरह से चन्हूदड़ो की खोज की एन गोपाल मजूमदार ने। और अगर ब्रिटिश के रिस्पेक्ट में किया जाए तो यहाँ से अर्नेस्ट मैके, इन्होंने खुदाई करवाई थी। अर्नेस्ट मैके के नेतृत्व में एन गोपाल मजूमदार द्वारा खुदाई करवाई, जहाँ से मनका बनाने का कारखाना मिला है। तो एग्जाम में बहुत आता है कि चन्हूदड़ो या मनका बनाने का कारखाना कहाँ से मिला है, चन्हूदड़ो। और उससे भी very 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 important question है कि लोथल क्या था। तो लोथल एक बंदरगाह था। इससे इस तरह के एविडेंस मिले हैं कि पश्चिम एशिया के साथ व्यापार होता था। लोथल भोगवा नदी के किनारे है और इसकी खोज की एस आर राव द्वारा। तो लोथल से जो पश्चिम एशिया के साथ व्यापार के साक्ष्य मिले हैं, यानी जो मेसोपोटामिया में जिस तरह से सिक्के यूज होते थे या जिस तरह के एविडेंस हैं या जिस तरह से मृदभांड बनते थे, वो लोथल के पास से मिले हैं। और जो हड़प्पा सभ्यता के एविडेंस हैं वो वहाँ मेसोपोटामिया में मिले हैं। अच्छा, सिक्के तो नहीं कह सकते, उस समय के रिस्पेक्ट में जनरली जो वर्ड होता था मोहरें, ए वाला वर्ड ज़्यादा सही रहेगा, मोहरें। तो पश्चिम एशिया के साथ व्यापार के साक्ष्य यहीं से मिले हैं, एस आर राव द्वारा खोज की गई लोथल की, और लोथल है भोगवा नदी के किनारे। ये एग्जाम में कई बार आता है। नेक्स्ट, मेहरगढ़। मेहरगढ़ को नवपाषाण काल के रिस्पेक्ट में बताया गया था।
तो मेहरगढ़ से कपास के साक्ष्य मिले हैं और विश्व भर में या संसार भर में कपास के अस्तित्व का एक प्राचीनतम साक्ष्य है। सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के लोग क्या घोड़े के बारे में जानते थे? तो इसके बारे में है डाउट। अभी बाद में आप पढ़ेंगे वैदिक सभ्यता। तो वैदिक सभ्यता में सबसे प्रिय जो जानवर था या प्रिय पशु था वो घोड़ा होगा, जबकि हड़प्पा सभ्यता में इसके बारे में डाउट है, संदेह है। लेकिन सुरकोटदा से घोड़े की अस्थियाँ मिली हैं। और भी बताएँगे अभी राणा घुंडई इस तरह से भी के भी जो जगह हैं यहाँ से भी घोड़े के बारे में जानकारी मिली है। तो सुरकोटदा से घोड़े की हड्डियाँ मिली हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा है। अच्छा, घोड़े के बारे में ये लोग उतनी जानकारी नहीं जानते थे। अब जैसे सपोज हो सकता है कि घोड़े को पालतू न बनाया गया हो, जंगल में रहता हो, ठीक है, मर गया हो, इस तरह से भी तो कंकाल मिला जा सकता है। आदमी जिस चीज के बारे में जानता है उसका जिक्र कहीं ना कहीं करता है। अभी आपसे पूछा जाए कि सेब का, एप्पल का चित्र बनाइए आप, तो अगर आपने एप्पल कभी देखा ही नहीं होगा तो क्या आप एप्पल का चित्र बना सकते हैं? नहीं बना सकते। नेक्स्ट, सुतकांगेडोर। सुतकांगेडोर के बारे में अभी बताया भी था कि ये पश्चिमी, पश्चिमतम स्थल है हड़प्पा सभ्यता का। तो यहाँ से मनुष्य की हड्डियाँ भी मिली हैं और मनुष्य की अस्थि, अस्थियों की राख से भरे बर्तन और बंदरगाह भी था। भारत में बंदरगाह लोथल, ऐसे भी कैटेगराइज किया जा सकता है। और सुतकांगेडोर पा, पाकिस्तान में है वर्तमान रीजन में। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, काली बंगा काले रंग की चूड़ियाँ। तो काली बंगा की जो खोज की वो ए एन घोष द्वारा की गई। यहाँ से जुता हुआ खेत, शवों के अंत्येष्टि संस्कार हेतु तीन विधियाँ। वो तीन विधियाँ कौन है? पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार। ऐसा माना जाता है कि कालीबंगा में जो दाह संस्कार किया जाता था उसकी तीन विधियाँ प्रचलित थीं।
जैसे कोई मर गया उसको जला दिया, एक तरीका। जैसे कोई मर गया उसको गाड़ दिया, दूसरा तरीका। जैसे कोई खत्म हो गया, किसी की डेथ हो गई तो उसको कुछ दिन के लिए खुले में छोड़ दिया, फिर इसके बाद उसको गाड़ दिया। तो समाधिकरण, इस तरह से तीन विधियाँ प्रचलित थी। नेक्स्ट महत्वपूर्ण है बनावली। यहाँ से मिट्टी का हल बना मिला है और बनावली की जो खोज की वो आर एस बिष्ट द्वारा की गई। बनावली से मिट्टी का हल मिला है, खोज एस आर बिष्ट द्वारा की गई। आलमगीरपुर ये बताया था, ये पूर्वी यानी पूर्वी छोर है हड़प्पा सभ्यता का, इसकी खोज की थी यज्ञदत्त शर्मा ने। अच्छा, अभी पूछा था हमने कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा स्थल तो मोहनजोदड़ो। लेकिन अगर हमने ये पूछ लिया या एग्जाम ने, एग्जामिनर ने ये पूछ लिया कि भारत में सबसे बड़ा, तो राखीगढ़ी। नेक्स्ट, धौलावीरा। धौलावीरा की खोज की थी जेपी जोशी ने। यहाँ से जल संरक्षण, सिंचाई, बाँध तकनीक के बारे में भी जानकारी मिलती है और एकमात्र स्टेडियम। तो धौलावीरा के संबंध में भी एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है। तो धौलावीरा जल संरक्षण यानी धौलावीरा को इस तरह से बसाया गया था प्लान, प्लान वे में कि यहाँ से बीचों से एक तरह से नहर भी निकाली जा, निकाली गई, बाँध भी बनाया गया, पानी की सबसे अच्छी सुविधा। तो धौलावीरा में जल संरक्षण तकनीक, बाँध तकनीक और एकमात्र स्टेडियम। हड़प्पा सभ्यता में कहीं भी स्टेडियम नहीं मिला है और जेपी जोशी ने इसकी खोज की थी। अब महत्वपूर्ण जानकारी और देते हैं। हड़प्पा सभ्यता में जो भी स्थल मिले हैं, जनरली पूरे स्थल को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता था। पूरब की ओर छोटा सा शहर रहता था जिसको निचला शहर भी बोलते थे, और पश्चिम की तरह बड़ा सा और उसको फोर्टिफिकेशन यानी उसको दुर्गीकृत कर दिया जाता था। इस तरह की विशेषता है। अच्छा, जो आम आदमी होंगे, कॉमन मैन, तो उन्हें तो कुछ इस तरह की सुविधा नहीं होगी, लेकिन जो रॉयल या राजसी लोग होंगे, उन जो भी उनका शहर होगा उसको घेर दिया जाएगा, विशेष किया जाएगा। तो इस जो विशेषता है ये हड़प्पा सभ्यता में सभी स्थलों की होगी। अब एग्जाम में कहाँ से पूछा जाएगा, जहाँ पे इस तरह की नहीं होगी। तो देखिए, कालीबंगा या कालीबंगन, इसमें पश्चिमी और पूर्वी जो दोनों थे, पश्चिमी भी और पूर्वी, दोनों को रक्षा प्राचीर से इस तरह से घेरा गया दोनों को। एक कालीबंगा की विशेषता है। अब देखिए चन्हुदड़ो, चन्हुदड़ो से मनके बनाने का कारखाना मिला है, अभी बताया है। तो इससे प्रूफ ये भी एक तरह से निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि यहाँ पर कोई विशेषीकृत लोग नहीं रहते थे, यानी आम, आम नागरिक या मजदूर लोग ज़्यादा रहते थे। तो क्या यहाँ पे इस तरह के फोर्टिफिकेशन की ज़रूरत होगी? नहीं होगी। तो यहाँ तो दुर्ग ही नहीं है यहाँ पर। अभी हमने, मैंने बताया धौलावीरा के बारे में। धौलावीरा जल संरक्षण तकनीक इससे सम, समृद्ध था इन चीज़ों में, तो इसको तीन भागों में विभक्त किया गया। लोथल बंदरगाह था, विदेशी व्यापार का केंद्र था, तो पश्चिमी और पूर्वी विभाजन नहीं, पूरा एक रक्षा प्राचीर है। तो इसमें डिवाइडेशन नहीं था, एक ही रक्षा प्राचीर में इस तरह से इसको बना दिया, बनाया गया था। तो इस तरह से पश्चिमी पूर्वी जो डिवाइड किया गया, कहाँ किया गया, कहाँ नहीं किया गया, कौन तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, इस तरह से हड़प्पा सभ्यता के स्थलों की प्रमुख विशेषता थी। ये एग्जाम में बहुत बार, कई बार आया है। तो ये क्या, ये चारों महत्वपूर्ण हैं, आप इनको नोट कर लीजिए।
तो इस तरह से धौलावीरा जलाशय के लिए एवं लोथल गुजरात, इस तरह से पढ़ते गए हम लोग। आलमगीरपुर, मेरठ मध्य प्रदेश, सॉरी उत्तर प्रदेश, आलमगीर मेरठ उत्तर प्रदेश, राखीगढ़ी हरियाणा, दाइमाबाद महाराष्ट्र, सुतकांगेडोर बलूचिस्तान में इस तरह से स्थल मिले हैं। अच्छा, ये आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, थोड़ा सा इसको नोट करने की जरूरत नहीं है, ये तो केवल ऐसे ही किया गया। मनोरंजन के लिए सैंधव निवासी मछली पकड़ना और शिकार करते थे। तो इस तरह से ये कुछ जो जनरली हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, ये सभी फैक्ट स्थल के बारे में ये था। आर्थिक जीवन के बारे में बात करते हैं। कभी भी आर्थिक जीवन के बारे में बात हो, चाहे वो सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में हो, बाद में वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे या किसी भी युग के संबंध में हो, जब भी आर्थिक व्यवस्था की बात होगी तो वहां कृषि, पशुपालन, विदेश व्यापार, इस तरह की चीजों का जिक्र किया जाएगा। तो सिंधु घाटी की सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, इसे पहली नगरीय क्रांति कहा जाता है। दूसरी पढ़ेंगे अभी बुद्ध काल में, महाजनपद काल में पढ़ेंगे। अतः आर्थिक व्यवस्था मुख्य रूप से व्यापार पर निर्भर थी। आपने देखा होगा शहरों की जो आर्थिक व्यवस्था होती है वहां पर कृषि ज्यादा नहीं होती है, इंडस्ट्री ज्यादा होता है, यानी जो उद्योग वाला पार्ट होता है ये पहले नंबर पर होगा, देन होगा कृषि। तो इस तरह से जो हड़प्पा सभ्यता है यहाँ पर विदेश व्यापार भी हो सकता है और आंतरिक व्यापार भी हो सकता है, यानी व्यापार पर आधारित थी। हड़प्पा लोगों का व्यापार पश्चिम एशिया, अफगानिस्तान एवं ईरान से था। अनेक हड़प्पा की मोहरें में मेसोपोटामिया से निकली हैं, जिसके बारे में अभी हमने आपको बताया था। मेसोपोटामिया में सर्वाधिक व्यापार होता था। मेसोपोटामिया से प्राप्त मेलुहा, अच्छा मेसोपोटामिया में एक वर्ड आया है मेलुहा, नाविकों का देश। इसके बारे में अनुमान लगाया जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के बारे में ही कहा गया, या हड़प्पा सभ्यता को ही मेलुहा कहा जाता था। हड़प्पाई लोग गेहूं, चावल, जौ, कपास आदि की खेती करते थे। इसके अतिरिक्त वह मोटे अनाजों के बारे में भी जानते थे।
और सबसे पहले कपास का उत्पादन सिंधु क्षेत्र में हुआ। कुबड़ वाला बैल विशेष प्रिय था। अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग एक बैल को घंटी वगैरह बांधे रहते हैं और गली गांव में गली गली घुमाते हैं और उसके एवज में दक्षिणा भी मांगते हैं। तो शायद एक कुबड़ वाला बैल यहीं से पूजनीय हुआ, लोग उसकी एक तरह से पूजा भी करते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो ये कुबड़ वाला बैल है ये बहुत ही प्रसिद्ध है। अभी आप पढ़ेंगे कुबड़ वाला बैल और अभी पढ़ेंगे एक सींग वाला जानवर। अब ये मत सोचिए कि जो वो एक सींग वाला जानवर है वो गेंडा नहीं है, वो जो एक सरंगी पशु है, एक सरंगी पशु और कुबड़ वाला बैल हड़प्पा सभ्यता में बहुत ही फेमस थे। तो अभी हमने बताया था आपको कि राना घुंडई में दांत, घोड़े के दांत मिले, सुरकोटदा में अस्थियां मिली, जानते थे या नहीं इसके बारे में संदेह है। इंडस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं। इंडस्ट्री में कपास यानी वस्त्र उद्योग के बारे में हड़प्पा सभ्यता के लोग अच्छे से जानते थे। अभी आपने ये भी पढ़ा कि मोहनजोदड़ो से धातु उद्योग कांसे में टिन की मात्रा कम, तो मोहनजोदड़ो से कांसे की नर्तकी मिली है। अच्छा ये बताइए कांसा किससे मिलकर बनता है? तांबा और टिन। जब तांबा और टिन मिलते हैं तो बनेगा कांसा। तांबा के लिए राजस्थान है, खेतड़ी से निकलता था। अब चाहिए टिन, तो टिन को अफगानिस्तान या और कहीं से आता था। इस तरह से ये कह सकते हैं कि टिन को कठिनाई से मंगाया जाता था, इसीलिए इसीलिए तांबे की वस्तुएं ज्यादा मिलेंगी।
सोना कहाँ से मिलता था? कोलार, कोलार की खानों से। सीसा दक्षिण भारत से। अभी आप पढ़ेंगे कि जो सातवाहन शासक थे वो सीसे के सिक्के चलाते थे। ये दक्षिण में पढ़ेंगे सातवाहन शासक। एग्जाम में कई बार यही पूछ लेते हैं कि सातवाहन साम्राज्य के शासक किस धातु के सिक्के चलाते थे? तो सीसा। मुद्रा का प्रचलन नहीं था, यानी सिक्के मुद्रा इसके बारे में नहीं जानते थे। वस्तु विनिमय से व्यापार होता था। कई वस्तुओं पर कपड़े की छाप देखने में आई है। अच्छा, ये जो लोग सूती वस्त्र बनाते थे उसके लिए तकलियों का इस्तेमाल करते थे। नगर नियोजन। हड़प्पा सभ्यता में नगर नियोजन इस तरह से बनाया जाता था, जैसे ये रास्ता गई है, ये सड़क, ये सड़क, इसके बगल में ये घर बना दिया, ये बना दिया, ये बना दिया, इस तरह से प्लान वे में एक बहुत ही सुनियोजित तरीके से बस्तियां जैसे शहरों में बसाई बसाई जाती हैं अब कॉलोनी, उसी तरह से बसाई जाती थी। तो मकानों के बीच में आंगन होगा, चारों ओर कमरे होंगे, पक्की ईंटों का होगा। और जिस तरह से खिड़की और दरवाजों के पीछे जो प्रकाश के लिए रोशनदान बनाते हैं, खिड़कियां बनाते हैं, जल निकासी की व्यवस्था शहरों में की जाती है, उस तरह के घरों को बनाते थे। इससे सिद्ध होता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग या हड़प्पा सभ्यता के लोग बहुत ही एडवांस लोग थे, जो नगरों में आज के सिटी में जो होता है उसके बारे में बहुत ही प्लान वे में बसाते थे। थोड़ा धार्मिक जीवन के बारे में पढ़ते हैं। तो हड़प्पा में पकी मिट्टी की स्त्री मूर्तिकाएं भारी संख्या में मिली हैं। एक मूर्ति में स्त्री के गर्भ से निकला एक पौधा दिखाया गया है। यह संभवतः पृथ्वी देवी की प्रतिमा है। इसे उर्वरता की देवी माना जाता है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सील पर पद्मासन योगी चित्रित किया गया है, जिसके सिर पर तीन सिंह हैं।
पशुपति के चारों ओर हाथी, बाघ, गेंड़ा, गेंटा और भैंसा उपस्थिति से यह प्रतीत होता है कि यह पशुपति महादेव ही है। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि जो सिंधु घाटी सभ्यता से जो ये व्यक्ति या देवता मिला है, ये प्रोटो शिवा है, यानी प्रोटो शिवा, शिव जी से पहले। तो ये जो मुद्रा मिली है, मुद्रा तो नहीं कहेंगे इसको, एक तरह से सील मिली है, इस पे जिस तरह का अंकन है, चार जानवर है, जिसमें हाथी, बांघ, बाघ, गेंटा व भैंसा है। अभी बताया गया था कि एक सींग वाला जानवर और कूबड़ वाला बैल प्रसिद्ध है। स्वास्तिक चिन्ह भी सिंधु घाटी सभ्यता की देन है। यहाँ से मंदिरों, मंदिर या मंदिरों का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। हड़प्पाई लोग भूत प्रेतों में विश्वास करते थे। इस तरह धार्मिक चीजों में, धर्म में विश्वास करते थे हड़प्पा सभ्यता के लोग। तो ये जो चार जानवर अभी हम बताए गए हैं, ये थोड़ा याद रखिए। स्वास्तिक चिन्ह मिला है यहाँ से। स्वास्तिक चिन्ह की जो खोज हुई है वो हड़प्पा सभ्यता से या हड़प्पा सभ्यता की देन है। और एक सींग वाला जानवर और कूबड़ वाला बैल प्रमुख है। हड़प्पा लिपि मिली है जो, वो बड़ा वर्णात्मक नहीं है, वर्ण नहीं है इसमें, बल्कि मुख्यतः चित्रलेखात्मक यानी चित्र बने हुए हैं। जैसे लिखना हो राम, तो जो हड़प्पा सभ्यता है उसमें मालूम चला इसकी जगह बना दिया कोई चित्र, इस ये जो इतने हिस्से की जगह कुछ और चित्र बना दिया, माँ की जगह कोई और चित्र बना दिया। इस तरह से जो सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता में जो ये लिपि मिली है ये चित्रलेखात्मक है। इस पद्धति को बोलते हैं ब्रूस्टोफेडन। ये जो लिपि है ये बाईं तरफ से लिखी जाती है, जैसे कि हम उर्दू लिखते हैं।
ये उर्दू वाले उस शब्द में कुछ लिखा है। जिस तरह से उर्दू लिखते हैं उसी तरह से हड़प्पा लिपि लिखी जाती थी। इसको बोलते थे ब्रूस्टोफेडन। नेक्स्ट, रेडियो कार्बन से ही पता लगाया गया है इस हड़प्पा तिथि का, और इससे ये पता लगा है कि 2500 ईसा पूर्व से 2525 बीसी से 1700 बीसी तक हो सकती है। अच्छा, कार्बन डेटिंग जो टेक्निक है ये पचास हजार वर्ष तक प्रयुक्त होती है। इसके बाद अगर करना हो, किसी की आयु ज्ञात करना हो, तो इसके लिए है यूरेनियम डेटिंग, जिससे पता लगेगा। यूरेनियम डेटिंग। कार्बन डेटिंग पचास हजार वर्ष तक ही प्रयुक्त होगी। कार्बन डेटिंग विधि जो विधि है या कार्बन डेटिंग तब यूज होती है जब सी ट्वेल्व सी फोर्टीन में कन्वर्ट होता रहता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कार्बन डेटिंग से पता लगा है। सिंधु, अभी आपने पढ़ा है, सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी और ये विश्व में इस तरह की नगरीय सभ्यता तत्समय विद्यमान नहीं थी, लेकिन फिर भी इसका पतन हो गया। तो इस सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ, इसके संबंध में इतिहासकारों में मतभेद है। देखिए, Marshall Mackay S R Rao, इन्होंने बताया कि इस हड़प्पा सभ्यता का जो पतन हुआ वो बाढ़ की वजह से हुआ। बाढ़ आई, अगल बगल जो सिंधु घाटी सब सिंधु नदी के किनारे जितने शहर थे या नगर थे वो डूब गए। तो मार्शल मैके और एस आर राव ने ये बताया कि बाढ़ की वजह से नष्ट हुए। अच्छा, और आर एल स्टीन ने कहा कि जलवायु परिवर्तन की वजह से ऐसा हुआ।
कई बार होता है कि जहाँ पर बारिश अभी आज वर्तमान पर, पर, परिवेश में देखें तो राजस्थान वाले रीजन में इस समय थार का मरुस्थल है। और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देखें तो ये सिंधु घाटी सभ्यता यहीं फली फूली। तो जलवायु परिवर्तन भी एक फैक्टर हो सकता है। तो आर एल स्टीन ने बताया कि जलवायु परिवर्तन की वजह से हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ। अच्छा, एम आर साहनी ने बताया कि जल प्लावन की वजह से हुआ, यानी जो ये शहर थे इनमें जल बाढ़ आई, बहुत बड़ी मात्रा में बाढ़ आई और इन शहरों में जल भर गया, उसकी वजह से सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हो गया। ये एम आर साहनी ने कहा। अच्छा, जॉन मार्शल ने बताया कि ये प्रशासनिक शिथिलता की वजह से हुआ। कई बार जब शक्तिशाली राजा होता है तो उस, उसकी वजह से साम्राज्य भी शक्तिशाली होता है, और जैसे ही कोई राजा कमजोर होगा, शासक उसका पतन भी हो जाएगा। चाहे यही बात अभी आएगी, मौर्य युग में आएगी, गुप्त साम्राज्य में आएगी, इस तरह से होगा। You are Kennedy ने बताया कि नहीं, ये महामारी से हो गई होगी। हड़प्पा सभ्यता में कोई महामारी फैली होगी जिसकी वजह से हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया। तो you are Kennedy ने महामारी को उत्तरदायी बताया है। व्हीलर, पिगट व गार्डन चाइल्ड ने विदेशी आक्रमण की बात कही है। अच्छा, कुछ नरकंकाल मिले जो बिल्कुल उल्टे पड़े हुए थे, जिससे ये पता लगाया या अनुमान लगाया कि अभी जो आर्य आएँगे, हो सकता आर्यों ने आक्रमण किया हो, जिसकी वजह से हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया। तो हड़प्पा सभ्यता को आर्यों ने नष्ट किया होगा, ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है। व्हीलर, पिगट व गार्डन चाइल्ड ने आक्रमण की बात कही है। इस तरह से हड़प्पा सभ्यता जो कि इतनी विकसित सभ्यता थी, पतन हो गया।
तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ा है। चलिए पेन कॉपी उठाइए और क्वेश्चंस लिखिए जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा आते हैं। लिखिए। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस धातु के बारे में परिचित थे? सिंधु घाटी सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक काल क्यों कहा जाता है? हड़प्पा की खोज किसने की? मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम किस वायसराय के समय पारित हुआ? हड़प्पा सभ्य हड़प्पा स्थल किस नदी के किनारे है? किसने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जुड़वा साम्राज्य की राजधानी कहा? दाइमाबाद किस नदी के किनारे है? सॉरी, दाइमाबाद किस नदी के किनारे है? मांडा किस नदी के किनारे है? आलमगीरपुर किस नदी के किनारे है? सुतकांगे डोर किस नदी के किनारे है? हड़प्पा सभ्यता के दो प्रमुख बंदरगाह बताइए। मोहनजोदड़ो में जो नर्तकी की मूर्ति मिली है वो किस धातु की है? वक्राकार ईंटें कहाँ मिली हैं? चन्हुदड़ो की खोज किसने की? मनका बनाने का कारखाना कहाँ से मिला? लोथल किस नदी के किनारे है? लोथल नद, लोथल की खोज किसने की? घोड़े की अस्थियों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? काले रंग की चूड़ियां कहाँ से मिली मिली? जुते हुए खेत का खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले? मिट्टी का हल कहाँ से प्राप्त हुआ? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल, भारत में हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल, जल संरक्षण के लिए प्रसिद्ध प्रमुख स्थल। पश्चिमी, पूर्वी, इस तरह का विभाजन जो हड़प हड़प्पा सभ्यता में मिला, वो उसमें किस कौन सा स्थल तीन भागों में विभक्त था?
हड़प्पा सभ्यता के लोग किस पशु की पूजा करते थे? You are Kennedy ने हड़प्पा सभ्यता के पतन का प्रमुख कारण किसे माना है? इस तरह से ये आपके प्रमुख क्वेश्चंस थे, इनके बारे में सोचिए, समझिए। उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। नमस्कार।